कई बार कई लोगों से आपने सुना होगा कि मशरूम की सब्ज़ी बिल्कुल ही मटन के जैसे टेस्टी बनती है, लेकिन अगर घर में बनाने जाए तो वो टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आ पाता है ना। तो ये रेसिपी बिल्कुल ही आपके लिए है। इसमें मैंने मशरूम को बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके से बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं मशरूम की बिल्कुल ही यूनिक सी रेसिपी। तो सबसे पहले आपको मशरूम लेना है और मशरूम को इसे साफ़ करना है। तो सबसे पहले हल्का सा गर्म पानी करना है और उसमें मैंने डाल दिया है मशरूम। ये देखिए लगभग सौ ग्राम के करीब मैंने मशरूम लिए हैं और हल्का सा गर्म पानी करके आपको निकाल देना है। जितने भी गंदगी है आराम से निकल जाएंगे। हल्के से आपको कपड़े से पोंछ लेना है और आपको छोटे-छोटे टुकड़े में कट्स कर लेना है। कोशिश करें कि चार से पाँच टुकड़े ही करना है, ज़्यादा नहीं छोटे करने हैं। बड़े-बड़े रखेंगे तो इसका टेस्ट कई गुना ज़्यादा आता है। फिर मैंने डाला थोड़ा सा गरम मसाला ताकि इसमें अच्छा सा टेस्ट आए। और गरम मसाला डालने के बाद आपको क्या करना है, हल्का सा नमक डालना है। और कुछ मसाले हैं जो घर में ही मिल जाएंगे आपको, जैसे हो गया आपके हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर। आपको थोड़े-थोड़े मात्रा में ले लेने हैं अपने आवश्यकता अनुसार। इससे क्या हो जाएगा, जब मशरूम बनेगी ना तो बहुत ही टेस्टी बनेगी और बिल्कुल ही मटन के टेस्ट की जैसी ये टेस्टी होगी। और ये देखिए मैंने अच्छी तरह से मिला दिया है और इसे आपको क्या करना है, दस मिनट के लिए कम से कम आपको छोड़ देना है। तब तक चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिया है सरसों तेल। सरसों तेल में इसका फ्लेवर कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। फिर मैंने कुछ खड़े गर्म मसाले लिए हैं और एक चम्मच लगभग मैंने जीरा डाल दिया है। और जितना मशरूम है ना बस उतना ही आपको प्याज लेना है। ये सीक्रेट तरीका होता है। इससे क्या हो जाएंगे, जो मशरूम है वो बहुत ही टेस्टी बनते हैं। और ये देखिए प्याज को अच्छी तरह से भून लेना है और प्याज को हल्का सा भूनना है, ज़्यादा नहीं भूनना है क्योंकि मैंने मसाले को इसी में आपको तैयार करना है। सिंपल से मसाले होंगे लेकिन बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो हल्का सा मैंने प्याज भून लिया है। उसके बाद मैंने हरी मिर्च को डाला है और एक चम्मच के करीब लहसुन का पेस्ट डाला है। साथ में डाल देंगे तो जल्दी से भून जाएंगे और ये रेसिपी बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाएगी। और ये देखो दोनों चीज़ों को मैंने भून लिया है हल्का सा। उसके बाद मेरे पास तेज पत्ते थे तो मैंने वो डाल दिया है ताकि ये बिल्कुल ही मटन का फ्लेवर आए। और हल्का सा आपको डालना है टमाटर, ज़्यादा टमाटर की मात्रा नहीं करनी है, प्याज की मात्रा ज़्यादा रहेगी और टमाटर की कम रहेगी। उसके बाद आपको डालना है स्वाद अनुसार नमक। और मशरूम ने भी हम लोग नमक डाले हैं पहले, इसीलिए आपको हिसाब से डालना है। उसके बाद मैंने डाला है आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैंने डाला भर के जीरा पाउडर और आधा चम्मच के करीब धनिया पाउडर। और फिर आपको मिर्ची स्वाद के अनुसार ले सकते हैं, आप चाहे तो इसमें काश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं हल्का सा, और हल्का सा आपको तीखा लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। तो मैंने सिंपल वाले मिर्च को लिया है और अच्छी तरह से डाल के भून रही हूँ। और हल्का सा आपको क्या कर देना है, पानी डाल देना है। पानी डालेंगे ना तो ये मशरूम बहुत ही अच्छी तरह से गल जाएगी और जो मसाले बनेंगे ना वो बहुत ही टेस्टी लगेंगे। अब लास्ट में फिर से आपको डाल देना है गरम मसाला। नहीं है इसे और भी टेस्टी बनाना है मटन के जैसे तो आप मटन मसाला भी डाल सकते हैं, उसमें मटन वगैरह कुछ भी नहीं होता है। नहीं तो आप सिंपल से चिकन मसाला से भी ये रेसिपी बना सकते हैं। एक बार मटन मसाला से नहीं बनाए हैं ना तो ज़रूर बना के देखिए। और मसाला जैसे ही हल्का सा भून जाए ना फिर आपको डाल देना है मशरूम। और मशरूम डाल के पानी वगैरह कुछ भी नहीं डालना है। यही होता है मेन सीक्रेट सब्जी बनाने का, जिससे ये टेस्टी बनती है और बहुत ही कम पानी में ये सब्जी बन के तैयार हो जाती है। तो ये देखिए हल्का सा मैंने चलाया है, फिर आपको कवर करना है और जितना भी पूरा फ्लेवर होगा, पूरा मसाले का फ्लेवर अच्छी तरह से ये घुल मिल जाएगा प्याज में और ये सब्जी काफ़ी लाजवाब बनती है। इस तरीके से बनाना है आपको, हमेशा कवर कर करके पकाना है। और ये देखिए खुद ही आप देख सकते हैं इसका फ्लेवर कैसा हो जाएगा और इसका टेक्सचर कैसा हो गया, आप देख सकते हैं। और आपको क्या करना है, धीरे धीरे चलाते रहना है, अच्छी तरह से मसाले को भूनते रहना है। और जैसे ही मसाले भूनेंगे बहुत ही अच्छी सी एक महक आने लगेगी। उसके बाद आपको बिल्कुल ही हल्का सा पानी डाल देना है, ज़्यादा ठंडा पानी नहीं डालना है, बिल्कुल ही नॉर्मल से पानी डालने हैं आपको। और जितना ग्रेवी आपको चाहिए ना बस उतना ही डालना है। बस एक मिनट उसके बाद आपको पकाना है कवर करके, ताकि इसका पूरा फ्लेवर अच्छी तरह से इन्हेंस हो जाए। तो कैसी लगी आज की हमारी ये रेसिपी, ये हमें आप ज़रूर बताइए। और अगर आपको ये तरीका पसंद आता है ना तो एक लाइक अभी ही कर सकते हैं। और एक बार बना के देखिए, बहुत ही टेस्टी रेसिपी लगती है। और जो दुकान वाले होटल वाले मिलते हैं ना उससे कई ज़्यादा ये टेस्टी लगेगी, सिंपल से मसाले से। बस बनाने का मैंने तरीका थोड़ा सा अलग कर दिया है। तो आई होप ये रेसिपी आपको काफ़ी पसंद आई होगी। तो मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट रेसिपी में। और हाँ, इस वीडियो को मैं शॉर्ट रेसिपी भी बना के डाल दूँगी, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके मेरी रेसिपी में देख सकते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।